श्री दुर्गाय नमे, अत्थ श्री दुर्गाश अप्षती, बारवा अध्याई, देवी चरित्रों के पाट का महातम्य ध्यान, मैं तीन नेत्रों वाली दुर्गादेवी का ध्यान करती हूँ, उनके श्री अंगो की प्रभाबिजली के समान है, वे चिंग के कंध्य पर ब द्रमा का मुकुट धारन करती हैं, देवी बोली देवताओ, जो एकाग्रचित होकर, प्रति दिन इन स्तूतियों से मेरा सत्वन करेगा, उसके सारी बाधा मैं निश्चे ही दूर कर दूंगी, जो मदु कैटब का नाश, मैशाशूर का वध, तथा शुम निशुब के संग प्रशंग का पाठ करेंगे, तथा अस्टमी, चत्वर दर्शी, और नौमी को भी जो एकाग्रचित हो, भगते पूर्वक मेरे उत्तम महातम में करेंगे, उन्हें कोई पाप नहीं छू सकेगा, उन पर पाप जनित आपत्यां भी नहीं आएंगी, उनके घर में कभी दरिद नहीं होगा, इसलिए सबको एकाग्रचित होकर भगते पूर्वक मेरे इस महातम में को सदा पढ़ना और सुनना चाहिए, यह परम कल्यान कारक है, मेरा महातम में महामारी जनित समस्त उपदर्वों तथा आध्धात्मिक आदितीनों प्रकार के उत्पातों को शांत करने व अवशरों पर मेरे इस चरित्र का पूरा-पूरा पाठ और श्रवन करना चाहिए, ऐसा करने पर मनुष्य विधी को जानकर या बिना जाने भी मेरे लिए जो बली, पूजा या होम आधी करेगा, उसे मैं बड़ी प्रशंता के साथ ग्रहन करूंगी, सरतकाल में जो मेरे इस महातम्य मेरे प्रादुर्भाव के सुन्दर कथाएं, तथा युद्ध में किये हुए मेरे प्राकर्म सुनने से मनुष्य निर्वे हो जाता है, मेरे महातम्य का श्रोंग करने वाले प्रोशों के शत्रू नस्ट हो जाते हैं, उन्हें कल्यान के प्राप्ती होती है तथा उनका कुल आनंदित रहता है सरवत्र शांती कर्म में पूरे सोपन दिखाई देने पर तथा ग्रह जनित भहंकर पीड़ा उपस्तित होने पर मेरा महातम में श्रोण करना चाहिए इससे सब विग्न तथा भहंकर ग्रह पीड़ाईं शांत हो जाती है और मनुष्यों द्वारा देखा हुआ दूशोपन श्रोपशोपन में परिवर्दित हो जाता है बाल ग्रोशे आकरांत हुए बालकों के लिए यह महातम में शांती का रखें मेरा यह सब महातम में मेरे सामे पे के प्राप्ति कराने वाला है पशू, पूश्प, अर्दिय, दूप, दीप, गंध आधी उत्तम सामग्रियों द्वारा पूजन करने से ब्रहमनों को भूजन कराने से, होम करने से, प्रतिदिन अभिशेक करने से नाना प्रकार के अन्य भोगो का आरपन करने से तथा दान देने आदी से एक वरश तक जो मेरी आराधना के जाती है और उससे मुझे जितनी प्रशंता होती है उतनी प्रशंता मेरे इस उत्तम चरित्र का एक बार श्रवन करने मात्र से हो जाती है यह महात्म में श्रवन करने पर पापों को हर लेता और आरोग्य प्रदान करता है मेरे प्राधुरुभाओं का किर्दन समस्त भूतों से रक्षा करता है तथा मेरा युद्विश्यक चरित्र तोष्ट दैत्यों का संखार करने वाला है इसके श्रोन करने पर मनुश्यों को शत्रू का भ्या नहीं रहता देवताओं तुमने और ब्रह्मरिश्यों ने जो मेरे स्तुतियां की हैं तथा ब्रह्मा जी ने जो स्तुतियां की हैं वे सभी कल्यान में बुद्धि प्रदान करती हैं वन में सुने मार्ग में अथ्वा दावानल से घिर जाने पर निर्जन स्थान में लुटोरों के और आत्यंत भेयं कर्यूद में शस्त्रों का परहार होने पर अध्य वेदने से पिदित होने पर किमबहुना सब्गत करता है वह मनुश्य संकट से मुक्त हो जाता है मेरे प्रभाव से सिंग आदी हिंचक जन्तु नश्ट हो जाते हैं तथा लूटे रे और शत्रू भी मेरे चरित्रकार्श्मन करने वाले पुरुष्टे दूर भागते हैं रिशी कहते हैं यों कहकर प्रचंड प्राकर्म वाले भगवती चंडी का सब दे यंकर अतुल प्रागर्मी देवशत्रू शुम्प तथा महा बलिनी शुम्प के यूद में देवी द्वारा मारे जाने पर शेश देत्य पातालोक में चले गए राजन इस प्रकार भगवती अंबिका देवी नित्य होती हुई भी पुन्हे पुन्हे प्रकट होकर जगत की रक्षा करती हैं वे ही इस वेशु को मोहित करती हैं वे ही जगत को जनम देती तथा वे ही प्रात्ना करने पर सन्तुष्ट हो विज्ञान इंव्समृद्धि प्रदान करती हैं राजन महापल्य के समय महामारी का सुरूप धारन करने वाली वे महाकाली ही इस समस्त ब्रह्मार्ण में व्याप्त हैं। वे ही समय समय पर महामारी होती और वे ही स्वम एजन्मा होती हुई भी सस्टी के रूप में प्रकट होती हैं। वे सनातिनी देवी ही समय नुशार संप बोटों कि रक्षा करती है मनुश्यों के अभ्यूद्य में लक्षम के रूप में उन्हति प्रतां करती है और वे ही अभाव के समय दरिद्रता बनकर विनाश का कारण होती हैं पुश, धूप और गंध आदिस से पूजन करके उनके स्तुति करने पर वेधन, पुत्र, धार्मिक बुद्धी तथा उत्तम गति प्रदान करती हैं इसी प्रकार श्री मारकंडे पुराण में सावनिक मनवंतर की कथा के अंतरकत देवे महातम्मे में फल अस्तुति नामक बारवाध्याई अंपून हुआ श्री दुर्गाई नमें नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले धन्यवाद